प्रिय दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि परमेश्वर ने हर एक मनुष्य को आशीष का भागीदार होने के लिए बुलाया है, परंतु आज बहुत से मनुष्य उससे दूर हैं और उसका कारण यह है कि हम खुद, मनुष्य खुद चुनता है कि उन आशीषों से दूर हो जाए। हम Hosea की पुस्तक के अध्ययन के इस भाग में देखते हैं कि परमेश्वर ने सभी को आशीष के लिए बुलाया है, परंतु वह कैसे दुखी होता है कि हम आशीष प्राप्त नहीं करते, और यदि हम उससे दूर चले गए हैं तो वो हमारा इंतजार करता है, परंतु उसकी आशीष हमारे लिए बनी रहती है कि हम जब लौटें उस आशीष को प्राप्त करें। आइए दोस्तों, इस बहुत ही मार्मिक भाग को जानने के लिए कि परमेश्वर का प्रेम हमारे लिए बना रहता है और आशीष बनी रहती है, मेरे साथ इस अध्ययन में शामिल हो जाइए और जानिए परमेश्वर का वचन संसार के सभी मनुष्य से क्या कहता है। प्रिय मित्रों, आप सभी को प्रेम भरा नमस्कार। आशा है कि आप परमेश्वर के अनुग्रह में सुरक्षित और स्वस्थ हैं तथा उसके वचन से ज्ञान की बातें सीख रहे हैं। परमेश्वर का वचन ही हमें उसकी ओर खींच सकता है और इसके सिवाय कोई और हमें परमेश्वर के निकट नहीं ला सकता। मित्रों, यह सत्यवचन बाइबल अध्ययन है और मैं आप सभी का इस प्रसारण में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमने Hosea की पुस्तक का अध्ययन आरंभ किया था और हमने परमेश्वर की वेदना को इस पुस्तक में देखा कि कैसे परमेश्वर इस्राएल को उनके पापों के लिए दंड देता है। उनका पाप था कि उन्होंने परमेश्वर को त्याग दिया। मित्रों, यह महापाप है कि हम जीवते परमेश्वर से फिर जाएं। आज हम Hosea के अपने अध्ययन को समाप्त करेंगे और हम देखेंगे कि परमेश्वर इस अंतिम भाग में उन्हें वे बातें गिनाता है कि किस प्रकार उसने इस्राएल को आरंभ से ही संभाला और उन्हें देश-देश के लोगों के सामने आदर, मान, सम्मान प्रदान किया जब वे कुछ भी नहीं थे। अब परमेश्वर उन्हें दंड देता है। पर दोस्तों, यह बड़े ही संतुष्टि की बात है कि परमेश्वर दयानिधि है, करुणा करने वाला है। वह करुणा करके अपने लोगों पर प्रकट करता है। उसका क्रोध सदा भड़का नहीं रहता। जब हम उसकी ओर फिरते हैं तब वह हमें अपना लेता है। आज हम इस्राएल के लिए आशीष की बातें भी देखेंगे मित्रों, कि कैसे परमेश्वर उन्हें अंत समय में फिर से अपनी दया का पात्र बनाएगा। तो चलिए हम Hosea की पुस्तक के अंतिम भाग का अध्ययन आरंभ करते हैं।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन को Hosea नबी की पुस्तक अध्याय 12 से आरंभ करें। परमेश्वर इसराइल से बहुत प्रेम करता था। परमेश्वर ने इसराइल को हाथ पकड़कर चलना सिखाया था। उन्हें वह मिस्र से बाल्यकाल में निकालकर प्रतिज्ञा के देश में लाया था और उन्हें समृद्धि प्रदान की, सुरक्षा प्रदान की, परंतु उन्होंने परमेश्वर को त्याग कर अन्य मूर्तों की आराधना की। उनके इस व्यवहार से परमेश्वर को दुख हुआ। उन्हें दंड देने के विचार से परमेश्वर का दिल दुखी हो रहा था, परंतु उनके पाप का दंड तो उन्हें मिलना ही था। परंतु परमेश्वर ने उन्हें नष्ट नहीं किया और उनके पुनः स्थापना की प्रतिज्ञा की। आइए हम देखेंगे अध्याय 12 में परमेश्वर इसराइल को दंड देने की ही चर्चा करता है। Hosea 12 अध्याय उसके एक पद में लिखा है, एप्रैम पानी पीटता और पुरवाई का पीछा करता रहता है। वह लगातार झूठ और उत्पात को बढ़ाता रहता है। वे अश्शूर के साथ वाचा बांधते और मिस्र में तेल भेजते हैं। ध्यान दीजिए, कहता है, एप्रैम पानी पीटता और पुरवाई का पीछा करता रहता है। पूर्वी हवाएँ अरब के रेगिस्तान से होकर इसराइल पर बहती है। परमेश्वर कहता है, मैं अश्शूरियों को पुरवाई के समान लाना चाहता हूँ। Hosea बारह उसके दो से चार में लिखा है, यहूदा के साथ भी यहोवा का मुकदमा है और वह याकूब को उसके चाल चलन के अनुसार दंड देगा, उसके कामों के अनुसार वह उसको बदला देगा। अपनी माता की कोख ही में उसने अपने भाई को अड़ंगा मारा और बड़ा होकर वह परमेश्वर के साथ लड़ा। वह दूत से लड़ा और जीत भी गया। वह रोया और उसने गिड़गिड़ाकर विनती की। बेतेल में वह उसको मिला और वहीं उसने हमसे बातें की। लोग पूछते हैं कि परमेश्वर ने अपने वचन में यह उल्लेख क्यों किया है कि याकूब एसाव की एड़ी पकड़कर पैदा हुआ था। आज विज्ञान और मनोविज्ञान ने सिद्ध कर दिया है कि मनुष्य के जीवन का सबसे महत्वपूर्ण समय वह है जब वह अपनी माता के गर्भ में होता है। उस समय उसका शारीरिक विकास और चरित्र निर्माण होता है। याकूब ने अपनी माता के गर्भ ही में अपनी लालसा प्रकट कर दी थी कि वह पहलौठा होना चाहता था। उसने पहलौठा होने के लिए अपनी माता के गर्भ ही से संघर्ष आरंभ कर दिया था। परमेश्वर ने आगे चलकर उससे युद्ध करके उसे अपने अधीन किया और उसे दीन बनाया कि वह परमेश्वर से आशीष पाए। उसने उस स्वर्गदूत पर विजय कैसे प्राप्त की? क्या वह एक महान योद्धा था? नहीं, वह तो योद्धा नहीं था, वह तो हार गया था। तो फिर वह जीता कैसे? समर्पण करके।
मेरे मित्रों, आप परमेश्वर से कितना भी युद्ध कर लें, परंतु जीतने के लिए आपको आत्मसमर्पण करना ही होगा। Hosea बारह के पांच में लिखा है, यहोवा सेनाओं का परमेश्वर जिसका स्मरण यहोवा नाम से होता है। ध्यान दीजिए, कहता है यहोवा। यहोवा नाम परमेश्वर ने अपनी याद के लिए इस्राएल को दिया था। उसने कहा, तुम मुझे सदा यहोवा अर्थात स्व अस्तित्व परमेश्वर के नाम से जानोगे, जीवित परमेश्वर। अतः हमें परमेश्वर की प्रतिमा की आवश्यकता नहीं है, उसका नाम ही उसके स्वभाव का प्रतीक है। Hosea बारह के छह में लिखा है, इसलिए तू अपने परमेश्वर की ओर फिर कृपा और न्याय के काम करता रह और अपने परमेश्वर की बाट निरंतर जोहता रह। उन्हें आवश्यकता इस बात की थी कि वे जो कहते थे उसे व्यवहारिक रूप में प्रकट करें। आज शैतान की उपासना और समलैंगिक संबंध सबसे बड़े अपराध हैं। परमेश्वर के पास आकर उसकी बाट जोहने के द्वारा ही हमें न्याय और दया मिलेगी। एक के बिना दूसरा संभव नहीं है, दोनों साथ-साथ चलते हैं। Hosea बारह उसके सात पद में हम पढ़ते हैं, वह व्यापारी है और उसके हाथ में छल का तराजू है, अंधेर करना ही उसको भाता है। यह व्यापार में धोखाधड़ी के विषय हैं, परमेश्वर इसे स्वीकार नहीं करता है। Hosea बारह के आठ में लिखा है, एप्रैम कहता है, मैं धनी हो गया, मैंने संपत्ति प्राप्त की है, मेरे किसी काम में ऐसा अधर्म नहीं पाया गया जिससे पाप लगे। एप्रैम सोचता था कि वह पैसों से कुछ भी करवा सकता है। उसका धनोपार्जन धोखे से था, परंतु उसके विचार में वह परमेश्वर की आशीष थी। हम Hosea बारह उसके नौ में पढ़ते हैं, मैं यहोवा मिस्र देश ही से तेरा परमेश्वर हूँ, मैं फिर तुझे तंबुओं में ऐसा बसाऊंगा जैसा नियत पर्व के दिनों में हुआ करता है। परमेश्वर इस्राएल से कहता है, मेरा व्यवहार तुम्हारे साथ समाप्त नहीं हुआ है, मैं तुम्हें त्यागूंगा नहीं। Hosea बारह के ग्यारह में लिखा है, क्या गिलाद कुकर्मी नहीं? वे पूरे छली हो गए हैं। गिलगाल में बैल बलि किए जाते हैं, वरन उनकी वेदियां उन ढेरों के समान हैं जो खेत की रेघारियों के पास हों। कहता है, क्या गिलाद कुकर्मी नहीं? गिलाद में रोग निवारण का बलसान होना था, परंतु उस समय वह स्थान पाप का केंद्र था। Hosea बारह के चौदह में हम पढ़ते हैं, एप्रैम ने अत्यंत रिस दिलाई है, इसलिए उसका किया हुआ खून उसी के ऊपर बना रहेगा, और उसने अपने परमेश्वर के नाम में जो बट्ठा लगाया है वह उसी को लौटाया जाएगा।
कहता है, उसका किया हुआ खून उसी पर बना रहेगा। वह दोषी है और मृत्यु दंड के योग्य है। वहाँ बहुत खून बहाया गया था और उसका पाप उसी के सिर पर रहेगा। मेरे प्रियो, परमेश्वर से विमुख होने का दंड इसराइल अवश्य पाएगा। इसी के साथ यहाँ पर अध्याय बारह समाप्त होता है और अब हम अध्याय तेरह में आते हैं, जिसका विषय है वर्तमान में इसराइल को दंड, भविष्य में उद्धार। आइए हम देखेंगे वर्तमान में इसराइल को दंड। अध्याय तेरह में हम देखेंगे कि इसराइल का दंड भविष्य में होने वाली आवश्यक घटना है। Hosea तेरह के एक में लिखा है, जब एप्रैम बोलता था तब लोग कांपते थे और वह इसराइल में बड़ा था, परंतु जब वह बाल के कारण दोषी हो गया तब वह मर गया। दूसरे शब्दों में, जब तक एप्रैम जीवित परमेश्वर की सेवा में था तब तक परमेश्वर ने उसे महिमान्वित किया, परंतु जिस दिन उसने बाल की उपासना की वह उसी दिन मर गया। वह मरा और देश से हटाया गया, परंतु उसके साथ देश भी मर गया। वह आज तक स्वदेश नहीं लौटा है। वह स्थान, उसके नगर आज संसार के सबसे अधिक उजाड़ स्थानों में से एक हैं। Hosea तेरह के दो में लिखा है, अब वे लोग पाप पर पाप बढ़ाते जाते हैं और अपनी बुद्धि से चांदी ढालकर ऐसी मूर्तें बनाते हैं जो कारीगरों ही से बनी। उन्हीं के विषय लोग कहते हैं, जो नरमेघ करे वे बछड़ों को चूमे। पूजा में वे उन बछड़ों को चूमते थे। आज भी कुछ लोग सोचते हैं कि किसी वस्तु या स्थान को चूमने से परमेश्वर की स्तुति होती है। हमारे भ्रमण दल में एक स्त्री थी जो वाटिका में प्रभु यीशु की कब्र की भूमि को घुटने टेक कर चूमने लगी। मैंने उसे पकड़कर उठाया और कहा कि हमें वहां का पानी भी पीना मना है, और वह धरती को चूम रही है। उसने कहा, यह तो पवित्र स्थान है। मैंने उससे कहा, परंतु प्रभु यीशु कब्र में नहीं है, वह तो परमेश्वर की दाहिनी ओर उपस्थित है। आप उसे चूम नहीं सकती, परंतु उसकी आराधना कर सकती हैं, उसकी स्तुति कर सकती हैं। जीवित परमेश्वर की आराधना में किसी वस्तु को चूमना मूर्खता है। आपका जीवन उसकी आराधना है। आपकी जीविका, आपका सामाजिक जीवन, आपका पारिवारिक जीवन, सड़कों पर आपका चलना आदि सब उसकी आराधना है। आराधनालय में आपका व्यवहार उसकी आराधना नहीं है। आराधनालय और सड़क में हम अंतर करते हैं, परमेश्वर नहीं।
Hosea तेरह उसके तीन और चार पद में लिखा है, इस कारण वे भोर के मेघ तड़के सूख जाने वाली ओस, खलिहान पर से आंधी के मारे उड़ने वाली भूसी या चिमनी से निकलते हुए धुएँ के समान होंगे। मिस्र देश ही से मैं यहोवा तेरा परमेश्वर हूँ, तू मुझे छोड़ किसी को परमेश्वर करके ना जानना, क्योंकि मेरे सिवाय कोई तेरा उद्धार करता नहीं है। मेरे मित्रों, आप उद्धार की युक्ति खोज सकते हैं, परंतु उद्धारकर्ता एकमात्र वही है। अतः उचित होगा कि आप उसके अनुसार ही चलें। यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह अध्याय उसके छह पद में प्रभु यीशु कहता है, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा पिता के पास कोई नहीं आ सकता। असंख्य मनुष्य इस मार्ग पर आए और इसे सत्य पाया है। आपके पास आपके उद्धार का मार्ग हो सकता है, परंतु परमेश्वर ही उद्धार करता है और वही आपको उद्धार की योजना सुझा सकता है। Hosea तेरह उसके पांच और छह पद में लिखा है, मैंने उस समय तुझ पर मन लगाया जब तू जंगल में वरन अत्यंत सूखे देश में था, परंतु जब इस्राएली चराए जाते थे और वे तृप्त हो गए, तब तृप्त होने पर उनका मन घमंड से भर गया, इस कारण वे मुझको भूल गए। परमेश्वर कहता है, मैं तेरा परमेश्वर हूं जो तुझे मिस्र से निकाल कर लाया। मैं तुझे नहीं त्यागूँगा, परंतु तुझे दंड दूँगा। Hosea तेरह उसके सात और आठ पद में हम पढ़ते हैं, लिखा है, इसलिए मैं उनके लिए सिंह सा बना हूं, मैं चीते के समान उनके मार्ग में घात लगाए रहूँगा। मैं बच्चे छीनी हुई रीछने के समान बनकर उनको मिलूँगा और उनके हृदय की झिल्ली को फाड़ूँगा और सिंह के समान उनको वहीं खा डालूँगा, जैसे वन पशु उनको फाड़ डाले। मित्रों, यहाँ एक अति रोचक भविष्यवाणी है। दानियल अध्याय सात में बेबीलोन को शेर, यूनान को सिकंदर के समय का चीता और मादी फारसी राज्य को रीछ दर्शाया गया है। यहाँ परमेश्वर कहता है कि उनके विरुद्ध सिंह और चीते के समान उठेगा, परंतु निकट भविष्य में वह रीछनी के समान उन पर झपटेगा। इस समय मादी फारसी राज्य अशूरियों के अधीन था। बच्चा छीनी हुई रीछने से अधिक खूंखार कोई प्राणी नहीं हो सकता है। यह पार्श्विक अशूर सेना का एक अति उत्तम उदाहरण है। Hosea तेरह के नौ में लिखा है, हे इस्राएल, तेरे विनाश का कारण यह है कि तू मेरा अर्थात अपने सहायक का विरोधी है। मेरे प्रियो, हम जब परमेश्वर को दोष दें तब हमें इस पद को पढ़ना चाहिए। इस्राएल ने पाप करके विनाश मोल लिया था, वही अपनी दुर्दशा का उत्तरदायी था, परंतु परमेश्वर उनका सहायक हो सकता था। हम Hosea तेरह उसके दस और ग्यारह पद में पढ़ते हैं, अब तेरा राजा कहाँ रहा कि तेरे सब नगरों में वह तुझे बचाए? तेरे न्यायी कहाँ रहे जिनके विषय में तूने कहा था, मेरे लिए राजा और हाकिम ठहरा दे। मैंने क्रोध में आकर तेरे लिए राजा बनाए और फिर जलजलाहट में आकर उनको हटा भी दिया। अब कहता है, मैंने क्रोध में आकर तेरे लिए राजा बनाए। इसराइल ने राजा मांगा तो परमेश्वर ने शाऊल को उनका राजा बनाया, फिर जलजलाहट में आकर उनको हटा भी दिया। उसने उत्तरी राज्य के अंतिम राजा होशे को हटा दिया था। उसने यहूदा से सिदकिय्याह को भी हटाया था। या उसके क्रोध का न्याय था। आरंभ और अंत में यह उसका न्याय ही था। होशे तेरह के सोलह में हम पढ़ते हैं, सामरिया दोषी ठहरेगा क्योंकि उसने अपने परमेश्वर से बलवा किया है। वे तलवार से मारे जाएँगे, उनके बच्चे पटके जाएँगे और उनकी गर्भवती स्त्रियाँ चीर डाली जाएँगी। सामरिया दोषी ठहरेगा। मैंने सामरिया को देखा है, वह पूर्ण रूप से उजाड़ा गया है। इसी के साथ अध्याय तेरह समाप्त होता है और अब हम अध्याय चौदह में आते हैं। हम देखेंगे भविष्य में इसराइल का उद्धार होगा। अध्याय चौदह एक उत्तम अध्याय है। वह इसराइल के भावी उद्धार की चर्चा करता है। होशे चौदह के एक पद में लिखा है, हे इसराइल, अपने परमेश्वर यहोवा के पास लौट आ, क्योंकि तूने अपने अधर्म के कारण ठोकर खाई है। परमेश्वर उनसे कहता है कि वह उनके पाप के कारण उन्हें बंधुआई में भेजेगा। होशे चौदह के तीन में लिखा है, अश्शूर हमारा उद्धार न करेगा, हम घोड़ों पर सवार न होंगे और न हम फिर अपनी बनाए हुए वस्तुओं से कहेंगे, तुम हमारे ईश्वर हो, क्योंकि अनाथ पर तू ही दया करता है। मेरे प्रियो, कल्पना करें कि आपने अपने हाथों से कुछ बनाया और उसकी उपासना करने लगे। मनुष्य आज अपनी योग्यता को पूजता है, वे अपनी बुद्धि की पूजा करते हैं, वे अपने काम की पूजा करते हैं। ऐसा करके आप परमेश्वर रहित अज्ञानी बन जाते हैं। होशे चौदह उसके चार से सात में लिखा है, मैं उनकी भटक जाने की आदत को दूर करूँगा, मैं सेंत में उनसे प्रेम करूँगा, क्योंकि मेरा क्रोध उन पर से उतर गया है। मैं इसराइल के लिए ओस के समान होऊँगा, वह सोसन के समान फूले फलेगा और लबानोन के समान जड़ फैलाएगा। उसकी जड़ से पौधे फूटकर निकलेंगे। उसकी शोभा जैतून की सी और उसकी सुगंध लबानोन की सी होगी। जो उसकी छाया में बैठेंगे वे अन्न के समान बढ़ेंगे, वे दाखलता के समान फूले फलेंगे और उसकी कीर्ति लबानोन के दाख मधु की सी होगी।
मित्रों, यहाँ पर हम देखते हैं, लिखा है, मैं उनकी भटक जाने की आदत को दूर करूँगा। परमेश्वर कहता है, वे मुझसे दूर जा रहे हैं, वे भटक गए हैं, परंतु मैं उन्हें चंगा करूँगा। मैं सेंत में उनसे प्रेम करूँगा, क्योंकि मेरा क्रोध उन पर से उतर गया है। Hosea चौदह उसके आठ और नौ पद में आगे लिखा है, एप्रैम कहेगा, मूर्तों से अब मेरा और क्या काम? मैं उसकी सुनकर उस पर दृष्टि बनाए रखूँगा। मैं हरे सनोवर सा हूँ, मुझी से तू फल पाया करेगा। जो बुद्धिमान हो वही इन बातों को समझेगा, जो प्रवीण हो वही इन्हें बूझ सकेगा, क्योंकि यहोवा के मार्ग सीधे हैं और धर्मी उनमें चलते रहेंगे, परंतु अपराधी उनमें ठोकर खाकर गिरेंगे। पद आठ बाइबल के अनुपम पदों में से एक है। यह जयगान है। एप्रैम कहेगा, यह भविष्य में होगा। अंत में परमेश्वर जीत जाएगा, प्रेम की विजय होगी। परमेश्वर एप्रैम से कहता है, हे एप्रैम, मैं तुझे कैसे त्याग दूँ? परमेश्वर ने पहले एप्रैम से कहा था कि उसे अकेला छोड़ दो, क्योंकि वह प्रतिमा आराधना में लग गया है। अब परमेश्वर कहता है कि एक दिन एप्रैम कहेगा, मूर्तों से अब मेरा और क्या काम? मैंने बहुत बड़ी भूल की है और वह मेरी ओर फिरेगा। मैं विश्वास किए बिना नहीं रह सकता कि पाप की इस त्रासदी, इस मानव जीवन के सांसारिक नाटक के मध्य अंत में परमेश्वर ही जयवंत होगा। मेरा मानना है कि खोए हुओं से अधिक उद्धार पाने वाले होंगे। परमेश्वर के दास स्पर्जन भी यही मानते थे। प्रभु यीशु ने एक झुंड अर्थात कलीसिया के बारे में कहा है कि वह उसे संसार से बुला रहा है, परंतु उसने पहले ही अनेकों को उद्धार दिलाया है। एक बार उसने नीनवे की पूरी जनता को बचा लिया था। सौ वर्ष बाद वे फिर पाप करने लगे तो परमेश्वर ने उन्हें दंड दिया। अनेक अन्य आत्मिक जागृतियाँ भी आई थी, परंतु परमेश्वर की ओर फिरने का सबसे बड़ा अभियान भविष्य की घटना है। महाक्लेश के युग में ही ऐसा होगा। प्रसंगवश प्रभु राज भी उद्धार पाने का समय होगा। मेरे मित्रों, परमेश्वर की विजय होगी, प्रेम की जय होगी। हमारा परमेश्वर अपने रथ में सवार जय की ओर बढ़ रहा है। वह परम प्रधान है। उसके रथ के पहियों में दबने वालों पर परमेश्वर दया करे। मैं आपके बारे में तो नहीं जानता, परंतु मैं प्रभु के साथ जाना चाहता हूँ। मैं उसके साथ जीवन गाड़ी जोड़े हुए हूँ। यही कारण है कि हमें उसके वचन का ज्ञान होना चाहिए कि इस कठिन समय में उसकी इच्छा में रहना सीखें। मेरे प्रियो, हमने Hosea की पुस्तक में देखा है कि परमेश्वर इस्राएल से कितना प्रेम करता था। वह उन्हें मिस्र के दासत्व से मुक्त कराकर लाया और अब्राहम को जिस देश की प्रतिज्ञा की थी वहाँ उन्हें बसाया। उसने उन्हें समय पर वर्षा दी, शत्रुओं से उनकी रक्षा की, उन्हें समृद्धि प्रदान की और उनका हाथ पकड़कर उन्हें चलना सिखाया। उन पर जब भी कोई कष्ट आया, उसने उन्हें मुक्ति दिलाई, उन्हें समय पर फसल दी और उनके वंश को प्रतिज्ञा के अनुसार बढ़ाया। इन सब उपकारों के उपरांत भी इसराइल ने परमेश्वर का मान नहीं रखा। वह पड़ोसी राष्ट्रों के सदृश प्रतिमा आराधना में लग गया और पर्वतों पर वृक्ष कुंजों में धूप जलाने लगा। आहाब के राज्यकाल में तो हजारों बाल पुजारी वहाँ पल रहे थे। अंत में रुष्ट होकर परमेश्वर ने उन्हें दंड देने की ठान ली, परंतु प्रतिज्ञा भी की कि वह उन्हें तितर बितर करने के बाद पुनः स्वदेश में स्थापित करेगा। यह प्रतिज्ञा अभी पूरी नहीं हुई है, जबकि इसराइल राष्ट्र अस्तित्व में आ गया है। यह भावी प्रतिज्ञा है।
मित्रों, इस अंतिम भाग में हम देखते हैं कि परमेश्वर इसराइल को अंत में फिर से अपने देश में आशीषों के साथ बसाने का वादा करता है। दोस्तों, यह परमेश्वर की योजना है कि इसराइल परमेश्वर की आशीषों को एक दिन प्राप्त करेगा। आज भले ही वे उससे दूर हैं और उस दूरी का कारण है कि वे अपने उद्धारकर्ता को नहीं मानते हैं। दोस्तों, हमारा और सभी मनुष्यों का उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह है। जब वह मनुष्य रूप में संसार में आया, तब इसराइल ने उसे स्वीकार नहीं किया। उसने अपने राजा को नहीं पहचाना और उसे क्रूस पर चढ़ा दिया। पर एक दिन भविष्य में वे प्रभु यीशु मसीह को पहचानेंगे और उसे अपना मुक्तिदाता और उद्धारकर्ता स्वीकार करेंगे। आज संसार के बहुत से मनुष्य प्रभु यीशु मसीह को ना तो उद्धारकर्ता मानते हैं, ना उसे अपना राजा स्वीकार करते हैं। पर एक दिन यीशु मसीह अपना राज्य स्थापित करेगा इस संसार पर, और जो उसे स्वीकार कर चुके हैं और जो उसे अपना राजा मान चुके हैं, वे ही उसके साथ राज्य के वारिस होंगे, पर बाकी सभी उसके राज्य से दूर किए जाएँगे और आग की झील के हवाले शैतान के साथ कर दिए जाएँगे। मित्रों, हमारे लिए यह संतोष की बात है कि हमने यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता और राजा स्वीकार किया है। क्या आप उसमें शामिल हैं? यदि नहीं तो आज भी हमारे पास अवसर है कि अपने भविष्य को सुरक्षित कर लें। प्रभु इस अध्ययन के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को आशीष दे। आइए प्रार्थना करें।
स्वर्गीय परमेश्वर पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने इस Hosea की पुस्तक का अध्ययन करने में हमारी सहायता किया, हमारी अगुवाई की। पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि किस रीति से जब आप अपने दुख, अपनी वेदना को इस अध्ययन में प्रकट करते हैं कि यदि आपके लोग आपसे दूर चले जाएँ तो आप कितने दुखी होते हैं। प्रभु, आपने एक अद्भुत गवाही के द्वारा, एक चित्रण के द्वारा प्रकट किया कि किस प्रकार से जब Hosea की पत्नी उससे दूर थी तो भी उसका प्रेम उसके लिए बना रहा। प्रभु, आज भी भले ही मनुष्य आपसे दूर है, आपके विरोध में कार्य करता है, तो भी प्रभु आपका प्रेम बना रहता है। हम धन्यवाद देते हैं आपको प्रभु, एक आप ऐसे परमेश्वर हैं प्रभु कि आपका प्रेम कभी ठंडा नहीं होता है। प्रभु, आपके अनुग्रह के लिए धन्यवाद। हमारी प्रार्थना है प्रभु कि हमारे सारे दर्शक जिन्होंने इस अध्ययन में शामिल हुए हैं और हमारे दर्शकों तक जिन तक ये आवाज़ पहुँच रही, जिन तक ये संदेश पहुँच रहा है, प्रभु वे आपके प्रेम को पहचाने, वो आपके हृदय को पहचाने कि आपका हृदय उनके लिए कलपता है। आप उनके वापस आ जाने की राह देखते रहते हैं। हम कितने भी दूर क्यों ना चले जाएँ तो भी आपका प्रेम ठंडा नहीं होता। अनुग्रह करें पिता कि हम आपके प्रेम को पहचान कर उसके अनुसार चलते रहें। धन्यवाद के साथ इस विनती को हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रिय दोस्तों, Hosea नबी की पुस्तक का अध्ययन आपको कैसा लगा? मुझे उम्मीद है अच्छा लगा। लेकिन मैं आपसे निवेदन करता हूं कि प्लीज़ जो कुछ आपने सीखा है उन बातों को इस अध्ययन के आधार पर पत्र में लिखें, sms में लिखें या फ़ोन पर आप बताएँ, लेकिन हमें आपके विचार भेजें कि आपने कौन-कौन सी आशीषें प्राप्त की और क्या-क्या आपने सीखा है, ताकि हमें पता चले कि हम जो कर रहे हैं क्या उससे आप लाभ उठा रहे हैं। क्योंकि दोस्तों, हमें आपके उत्तर की, प्रत्युत्तर की, आपके विचारों को जानने की आवश्यकता है। अगले प्रसारण में हम एक नई पुस्तक का अध्ययन लेकर आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहें। यदि आप उससे दूर हैं तो उसके निकट आ जाएँ, क्योंकि वो निरंतर आपसे प्रेम करता है। प्रभु आपको, आपके पूरे परिवार को अनेक आशीषों से परिपूर्ण करे।
आइए अब हम प्रश्न को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, असत्य है। प्रेम उद्धार का आधार नहीं, परंतु उत्प्रेरक अवश्य है। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, उत्तरी राज्य इसराइल का अंतिम राजा कौन था जिसे परमेश्वर ने अपने क्रोध के कारण हटाया था?
A Shaul, B Ahab, C Pekah, D Hosea. मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।